जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Study Blaster पर और मेरा नाम है दिनेश आर्य। जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि हुबली जोन का पीईटी यहाँ पर स्टार्ट हो चुका है 30 जनवरी से लेकर 6 फरवरी तक, यानी कि पूरे के पूरे 8 दिन यहाँ पर हुबली जोन का पीईटी चलने वाला है। और कल यहाँ पर पहले दिन का पीईटी समाप्त हो चुका है, जिसके अंदर यहाँ पर 89% छात्र यहाँ पर लगभग पास हुए हैं। और अब क्या यहाँ पर जो हुबली जोन से डीवी के लिए कट ऑफ बनेगी वो बहुत ही हाई बनेगी, क्योंकि यहाँ पर देखिए पीईटी के अंदर कैंडिडेट्स काफ़ी ज़्यादा पहुँच रहे हैं, कैंडिडेट्स ज़्यादा पहुंच रहे हैं, साथ ही साथ यहाँ पर जो पास परसेंटेज है वो भी यहाँ पर कैंडिडेट का बहुत ज़्यादा दिखाई दे रहा है। तो इससे हम जो डीवी के लिए कट ऑफ जाएगी वो यहाँ पर कितनी ज़्यादा जा सकती है और कितने नंबर वालों का यहाँ पर पहली डीवी के अंदर नाम आएगा, ये चीज़ मैं आपको इस वीडियो के अंदर क्लियर कर दूंगा, तो इसीलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तीसरा जो सवाल है कि पहले डीवी लिस्ट में यहाँ पर कितने कैंडिडेट्स बुलाए जाएंगे railway group D Hubli zone के द्वारा, तो सारे सवालों का जवाब आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा। वीडियो पर लास्ट तक बने रहिएगा। चैनल पर अगर आज आप पहली बार आए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको हमारे द्वारा कोई भी वीडियो अगर आता है तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। और वीडियो पूरा देखा करिए। देखिए अगर आप वीडियो को आधा अधूरा देखते हैं फिर आप नीचे अगर कमेंट करके क्वेश्चन पूछते हैं तो यहाँ पर बहुत ही गलत बात है ये, क्योंकि वीडियो के अंदर मैं आपके सारे क्वेश्चंस को कवर करता हूँ, तो इसीलिए एक बार पहले वीडियो पूरा देख लिया कीजिए। अगर वीडियो पूरा देखने के बाद भी आपको अपने क्वेश्चन का आंसर ना मिल पाए तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में हमारा इंस्टाग्राम का लिंक दिया हुआ है, इंस्टाग्राम से जुड़कर आप हमें डायरेक्ट डीएम भी कर सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर नीचे कमेंट कर सकते हैं, कमेंट का हर एक कमेंट का मैं जवाब देने की पूरी पूरी कोशिश यहाँ पर करता हूँ। तो चलिए चलते हैं अपने वीडियो पर। अब यहाँ पर देखिए ये है डेटा यहाँ पर हुबली जोन का 30/1/2023, यानी कि 30 जनवरी 2023 का, जिसमें कि यहाँ पर देखिए ऊपर क्लियरली लिखा हुआ है कि railway recruitment cell south western railway Hubli qualified result, यानी कि यहाँ पर जो कैंडिडेट क्वालिफाइड है ये उनका डेटा यहाँ पर लिखा हुआ है। तो 1880 कैंडिडेट यहाँ पर टोटली क्वालिफाई हुए हैं कल की डेट के अंदर पीईटी के अंदर। और ये डेटा है देखिए नॉट क्वालिफाइड रिजल्ट, यानी कि जो क्वालिफाई नहीं किए, 1880 हमारे कैंडिडेट थे क्वालिफाई किए हुए और 243 कैंडिडेट यहाँ पर क्वालिफाई नहीं किए हैं। तो इस तरह से ये देखिए टोटल कैंडिडेट कितने हो जाते हैं, तो ये टोटल कैंडिडेट आपके हो जाते हैं 8 और 1 9, 9 और 2 11 और 1, 1 और 1 2, यानी कि 2123 कैंडिडेट, 2123 कैंडिडेट यहाँ पर कल बुलाए हैं रेलवे ने, यानी कि रेलवे का जो हमारा हुबली जोन है उसने यहाँ पर 2123 कैंडिडेट यहाँ पर कल की डेट में बुलाए हैं। अगर ये डेली के 2000 कैंडिडेट का पीईटी ले रहे हैं तो यहाँ पर देखिए 8 दिन तक पीईटी चलने वाला है, तो 2000 गुणा 8 करें तो 16,000 कैंडिडेट यहाँ पर लगभग पीईटी देने के लिए आएंगे। 16,000 से ऊपर ऊपर ही कैंडिडेट यहाँ पर आएंगे पीईटी देने के लिए, यानी कि 16,000 प्लस कैंडिडेट को यहाँ पर पीईटी के लिए बुलाया जाएगा। अब यहाँ पर 16,000 प्लस कैंडिडेट की अगर हम बात करें तो इसमें से अगर हम मान लीजिए अगर डेली यहाँ पर रेशियो, जैसे कि कल का रेशियो देखें तो यहाँ पर लगभग 89% लोग यहाँ पर पास हुए हैं 30 जनवरी के दिन। अब आज 31 जनवरी का डेटा है, वो भी मैं आपको शाम को शेयर करूंगा आपके साथ। तो 30 जनवरी के दिन यहाँ पर 89% लोग पास हुए हैं। ओवरऑल अगर हम देखें तो 16,000 प्लस कैंडिडेट में से अगर यहाँ पर बारह हज़ार या तेरह हज़ार कैंडिडेट अगर पास हो जाते हैं, और ये नंबर इससे ऊपर ऊपर ही जाएगा क्योंकि यहाँ पर हुबली जोन से काफ़ी कैंडिडेट यहाँ पर पहुँच रहे हैं पीईटी देने के लिए, तो बारह हज़ार कैंडिडेट भी अगर यहाँ पर पास हो जाते हैं तो यहाँ देखिए आपकी सीटें कितनी हैं वो मैं आपको पहले दिखा देता हूँ, फिर मैं आपको कट ऑफ के ऊपर बात करूँगा। अब यहाँ पर देखिए टोटल सीट्स आपकी कितनी है, तो टोटल सीट्स अगर करें तो यहाँ पर सात हज़ार एक सौ सड़सठ टोटल सीट्स हैं। अब इस सात हज़ार एक सौ सड़सठ में से चौदह सौ तैंतीस, चौदह सौ तैंतीस और यहाँ पर देखिए वन फोर थ्री थ्री हो गई, और ये वन फोर थ्री थ्री आपका ये हो गया, और यहाँ पर फिफ्टी नाइन आपका हो गया, और फिफ्टी फाइव आपका हो गया, फिफ्टी थ्री आपका हो गया, और यहाँ पर ट्वेंटी सिक्स हो गया। तो ये सारी सीटें भी आपकी ऐड है। अगर हम इसको मान लें, देखिए मोटा मोटा हम ले लेते हैं, तो यहाँ पर चौदह दूनी अट्ठाईस और लगभग लगभग तीन हज़ार, या हम करें कि उनतीस सौ, मान लीजिए उनतीस सौ, वैसे तीन हज़ार से ऊपर का डेटा आएगा, लगभग तीन हज़ार मान लेते हैं कि तीन हज़ार अगर हम सात हज़ार एक सौ सड़सठ में से यहाँ पर तीन हज़ार माइनस कर देते हैं तो यहाँ पर लगभग लगभग जो आपके पास सीटें बढ़ जाती हैं, कॉमन स्टूडेंट की सीटें यहाँ पर चार हज़ार ही हैं, बाकी के तीन हज़ार सीटें कहाँ गई, ये देखिए, ये एक्स सर्विसमैन की अलग सीटें हैं, सीसीए की अलग सीटें हैं और पीडब्ल्यूडी की अलग सीटें हैं। तो ये सीटें भी आपकी सात हज़ार एक सौ सड़सठ में से ही हैं, इस बात को क्लियर रखेगा। तो टोटल यहाँ पर कॉमन स्टूडेंट के लिए जो सीटें हैं वो लगभग चार हज़ार प्लस सीटें हैं ओनली। अब यहाँ पर देखिए आपका जो रेलवे GROUP D का डीवी के लिए कट ऑफ बनेगा उसके अंदर कितने कैंडिडेट बुलाए जाएंगे। तो यहाँ देखिए आपको पता है कि यहाँ पर एक्स सर्विसमैन जो है, यहाँ पर जितने भी अभी तक आपने जोन में देखा कि एक्स सर्विसमैन, अभी तक यहाँ पर हुबली जोन का नहीं आया डेटा, जैसे ही हुबली जोन का डेटा आ जाएगा तो उसमें भी आपको ये बात क्लियर हो जाएगी कि एक्स सर्विसमैन जो है वो यहाँ पर कम होंगे, क्योंकि देखिए यहाँ पर पीईटी के अंदर जो फेल होने वाले कैंडिडेट हैं उसमें ज़्यादातर जो नंबर यहाँ देखा जा रहा है सभी जोन से वो एक्स सर्विसमैन का देखा जा रहा है। क्योंकि देखिए इसके पीछे भी एक रीज़न है, इसके पीछे क्या रीज़न है, क्योंकि एक्स सर्विसमैन जो है इनकी क्या है कि एज यहाँ पर ज़्यादा हो जाती है, तो एज ज़्यादा होने की वजह से इनका जो स्टेमिना है वो उतना नहीं रहता जैसे कि एक यंग बॉय का होता है। यानी कि मान लीजिए एक तीस साल के लड़के का यहाँ पर स्टेमिना और एक चालीस पैंतालीस साल वाले लड़के का स्टेमिना, तो दोनों में फ़र्क आता है। तो इसीलिए यहाँ पर एक्स सर्विसमैन अगर पास हुए भी हैं जितने कैंडिडेट, उनमें से भी यहाँ पर काफ़ी सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जो कि यहाँ पर पीईटी के अंदर फेल हो जा रहे हैं या फिर फेल हो जाएंगे। ठीक है, यहाँ पर हुबली जोन में भी यही हाल रहने वाला है एक्स सर्विसमैन का। तो एक्स सर्विसमैन की चौदह सौ तैंतीस में से यहाँ पर दो सौ तीन सौ सीटें इतनी ही भर पाएंगी। अभी ये भी मैंने नंबर कुछ ज़्यादा ले लिया, हो सकता है ये नंबर इससे भी नीचे चला जाए। तो यहाँ पर ये मान लीजिए आपके चार हज़ार के अंदर यहाँ हज़ार बारह सौ के लगभग, तो यहाँ पर आपकी कम से कम आप ज़्यादा नहीं भी मानते हैं तो चार हज़ार में आप मान लीजिए हज़ार सीटें तो यहाँ पर एक्स सर्विसमैन की जुड़ जाएंगी। तो इस तरह से यहाँ पर कॉमन स्टूडेंट के लिए पाँच हज़ार सीटें हो गई। उसी तरह से सीसीए की बात करें तो देखिए सीसीए के अंदर भी चौदह सौ तैंतीस यहाँ पर टोटल सीटें हैं। तो चौदह सौ तैंतीस के अंदर से अगर हम माने तो सीसीए कैंडिडेट यहाँ पर अगर पाँच सौ कैंडिडेट भी यहाँ पर अगर पास हो जाते हैं तो मान लीजिए यहाँ पर फिर भी आपके पास लगभग लगभग नौ सौ सीटें यहाँ पर बचती हैं। तो पाँच हज़ार तो हमारी वैसे हो गई थी और नौ सौ अगर हम जोड़ लें तो यहाँ पर पाँच हज़ार नौ सौ यहाँ पर सीटें हो जाती हैं। और यहाँ पर कुल मिलाकर यहाँ मान लीजिए दो सौ तीन सौ मान लीजिए तीस चालीस सीटें, दस बीस सीटें यहाँ पीडब्ल्यूबीटी में से भी आ जाती हैं। तो ओवरऑल यहाँ पर अगर हम देखें तो छः हज़ार लगभग यहाँ पर सीटें आपके पास कॉमन स्टूडेंट को यहाँ पर मिल जाएंगी लास्ट तक जाते जाते। ये बात आप गारंटी के साथ लिख कर रख लीजिए, सौ प्रतिशत सत्य है कि इस तरह से आपकी सीटें ये बटेंगी। अब यहाँ पर देखिए मैंने आपको बता दिया कि कितनी सीटें यहाँ पर आपकी बचने वाली हैं, यानी कि कितनी सीटें यहाँ पर कॉमन स्टूडेंट को मिलने वाली हैं। अब यहाँ पर देखिए ये है कट ऑफ आपका पीईटी के लिए railway group D Hubli zone का। तो यहाँ देखिए यूआर का जो कट ऑफ है यहाँ पर 62.01964 है। अब यहाँ पर यूआर के कट ऑफ में कितनी यहाँ पर इंक्रीमेंट देखने को मिलेगी, ओबीसी के कट ऑफ में कितनी, एससी के कट ऑफ में कितनी और एसटी के कट ऑफ में कितनी। तो यहाँ पर देखिए जिस तरह से कैंडिडेट पहुंच रहा है, तो यहाँ देखिए जो कट ऑफ आपको यहाँ पर कम दिखाई दे रही है उस कैटेगरी के अंदर कट ऑफ यहाँ पर बहुत ज़्यादा इंक्रीज करेगा। यहाँ पर देखिए एससीआर का भी आपने देखा, जिस कैटेगरी के अंदर कट ऑफ यहाँ पर सबसे लो थी उस कैटेगरी के अंदर जो डीवी के लिए कट ऑफ गया वो कट ऑफ बहुत हाई चला गया। और यही हाल यहाँ पर हुबली जोन का भी होने वाला है। जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पर एसटी का कट ऑफ 48 दिख रहा है ना आपको, तो ये कट ऑफ आपका जो डीवी के लिए कट ऑफ बनेगा उसके लिए ये कट ऑफ आपका 48 की बजाय यहाँ पर हो सकता है ये आपका 55 से लेकर 60 के बीच चला जाए। और इसमें भी कोई यहाँ पर शक वाली बात नहीं है कि यहाँ पर 60 से ऊपर भी ये चला जाए तो भी यहाँ पर कोई यहाँ पर आश्चर्यचकित होने वाली बात नहीं है। लेकिन ये 55 से 60 के बीच तो वेरी करेगा ही करेगा। कम से कम आपके मार्क्स जो है अगर 5 या 6 नंबर ज़्यादा है, कम से कम 5 नंबर तो आपके कम से कम ज़्यादा होने चाहिए यहाँ पर एसटी कैटेगरी से। बात करें एससी कैटेगरी, तो एससी कैटेगरी के अंदर भी यहाँ पर कम से कम ये जो क्राइटेरिया है ये 55 से लेकर 60 के बीच ही यहाँ पर फॉल करेगा कम से कम। और यहाँ देखिए एसटी के अंदर हो सकता है ये थोड़ा सा और नीचे ऊपर अप डाउन हो जाए, लेकिन कैंडिडेट के ऊपर डिपेंड करेगा। और इसी तरह से एससी के अंदर भी। ओबीसी की बात करें तो देखिए ओबीसी का जो कैंडिडेट है हुबली जोन से काफ़ी सारे कैंडिडेट यहाँ पर ओबीसी के बैठे हुए हैं। जिस दिन मैंने यहाँ पर हुबली जोन का आपको एडमिट कार्ड निकाला था तो मैंने कम से कम यहाँ पर 500 कैंडिडेट का एडमिट कार्ड यहाँ पर निकाला था ऑनलाइन। आज भी वो वीडियो पड़ा हुआ है, आप देख सकते हैं। तो 500 में से मुझे कम से कम 300 प्लस कैंडिडेट ऐसे मिले जो कि यहाँ पर ओबीसी के थे, यानी कि यहाँ पर हुबली जोन से ओबीसी के कैंडिडेट काफ़ी ज़्यादा संख्या में है। तो इसीलिए यहाँ पर ओबीसी का जो कट ऑफ यहाँ पर जाने वाला है, यानी कि ओबीसी का जो कट ऑफ डीवी के लिए जाने वाला है। और एक चीज़ और बता दूं, ओबीसी से जो कट ऑफ यहाँ पर ओबीसी से जो नंबर आ रहे हैं ज़्यादातर कैंडिडेट के यहाँ पर मार्क्स आ रहे हैं हुबली जोन से, वो काफ़ी अच्छे खासे आ रहे हैं। 70 मार्क्स भी आ रहे हैं कई कैंडिडेट के, 80 मार्क्स भी आ रहे हैं, 85 तक के मार्क्स यहाँ पर बहुत सारे कैंडिडेट के आ रहे हैं। तो इस हिसाब से हम बता मान सकते हैं कि यहाँ पर ओबीसी का जो कट ऑफ है ये यहाँ पर 10 प्लस चला जाए, 8 नंबर चला जाए ऊपर, 10 नंबर चला जाए, इसमें कोई भी यहाँ पर आपको आश्चर्यचकित होने वाली बात नहीं है, क्योंकि ओबीसी के कैंडिडेट यहाँ पर हुबली जोन से काफ़ी ज़्यादा संख्या में है। जनरल की बात करें तो जनरल का कट ऑफ यहाँ पर काफ़ी हाई देखने को मिला, 62 का कट ऑफ अच्छा खासा कट ऑफ माना जाता है। तो इसलिए जनरल के अंदर अगर हम बात करें, यूआर कैटेगरी के अंदर अगर हम बात करें तो यहाँ पर डीवी के लिए जो कट ऑफ बनेगा उसमें 2, 3 या 4 या 5 नंबर, ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर मैक्स टू मैक्स यहाँ 5 नंबर की बढ़ोतरी आपको दिखेगी। इससे ज़्यादा बढ़ोतरी यहाँ पर यूआर कैटेगरी के अंदर हुबली जोन से नहीं दिखाई देगी। तो अब ये देखिए मैंने आपको ये भी बता दिया कि कितने कैंडिडेट बुलाए जाएंगे, मैंने ये भी बता दिया कि कितना कट ऑफ यहाँ पर इंक्रीज हो सकता है। तो इसीलिए अच्छे से पीटी दें। और यहाँ अगर आपका नहीं भी हो रहा है या आपके एक दो मार्क्स भी ज़्यादा हैं तो इसके लिए भी मैं बताऊंगा कि आपका आगे यहाँ पर सेकंड डीवी कब निकलेगा और किस तरह से यहाँ पर निकाला जाएगा, किस तरह से यहाँ पर जो है रेलवे इस प्रोसेस को आगे बढ़ाएगा। तो सारी चीज़ें आपको धीरे धीरे करके बता दी जाएंगी, तो इसलिए अभी बिल्कुल टेंशन मत लीजिएगा। कोई क्वेश्चन आपका फिर भी रह गया हो तो नीचे कमेंट बॉक्स खुला है, मैं सभी कमेंट का यहाँ पर आंसर देने की ट्राई करता हूँ। तो इसलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।